नमस्कार, भविष्यवाणी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आश्विन कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि और सोमवार का दिन है। त्रयोदशी तिथि आज रात नौ बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। आज त्रयोदशी तिथि वालों का श्राद्ध है। आज सोम प्रदोष व्रत किया जाएगा। साथ ही आज मास शिवरात्रि का व्रत भी किया जाएगा। आज दोपहर दो बजकर बारह मिनट तक शुभ योग रहेगा। इसके अलावा आज देर रात दो बजकर छत्तीस मिनट तक पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर Business शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से। क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाजा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 10 अक्टूबर की सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर दो बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 19 अक्टूबर की सुबह सूर्योदय से दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 6 अक्टूबर की शाम पाँच बजकर तीन मिनट से शाम छः बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। नया Business शुरू करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 9 अक्टूबर की सुबह छः बजकर उन्नीस मिनट से सुबह सात बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 7 अक्टूबर की सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से दस बजकर सत्रह मिनट तक और फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सात अक्टूबर की सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से दस बजकर सत्रह मिनट तक और फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त छः अक्टूबर की शाम पाँच बजकर तीन मिनट से रात नौ बजकर उनसठ मिनट तक और रात बारह बजकर दस मिनट से अगली सुबह छः बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त तेरह अक्टूबर की सुबह दस बजकर उन्नीस मिनट से दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा और दोपहर तीन बजकर आठ मिनट से शाम चार बजकर छः मिनट तक भी रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त छः अक्टूबर की शाम पाँच बजकर तीन मिनट से रात नौ बजकर उनसठ मिनट तक और रात बारह बजकर दस मिनट से अगली सुबह छः बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब ये अशुभ समय कल यानी कि पाँच अक्टूबर की दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मिथुन, सिंह, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहु काल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहु काल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहु काल होगा सुबह सात बजकर चौवालीस मिनट से नौ बजकर तेरह मिनट तक। मुंबई सुबह सात बजकर उनसठ मिनट से नौ बजकर उनतीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह सात बजकर छियालीस मिनट से नौ बजकर चौदह मिनट तक। लखनऊ सुबह सात बजकर उनतीस मिनट से आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। भोपाल सुबह सात बजकर बयालीस मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। कोलकाता सुबह छः बजकर अट्ठावन मिनट से आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक। अहमदाबाद सुबह आठ बजकर एक मिनट से नौ बजकर तीस मिनट तक और चेन्नई में राहु काल होगा आज सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट से आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहु काल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो वो शुभ दिशा है उत्तर पूर्व।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।